हाय दोस्तों, आज फिर हम नया रिक्रूटमेंट लेकर आ गए हैं। ये recruitment mining engineer, mineral engineer और एनवायरनमेंट इंजीनियर से रिलेटेड है। तो इस वीडियो को पूरा देखिए, तभी आपको इसकी जानकारी मिल पाएगी। और जितने भी मेरे चैनल से रिलेटेड लिंक्स हैं वो सारे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। अगर आपको ये चैनल, मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो इसको सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए कि सुटेबल कैंडिडेट तक ये वीडियो पहुंच जाए। और स्वागत है आपका मेरे चैनल में Mining Rozgar, जो कंटिन्यूसली आपको माइनिंग से रिलेटेड इंफॉर्मेशन देने में आपसे जुड़ा हुआ है और कंटिन्यूसली वर्क कर रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये आपके सामने एक pdf दिख रहा है जो government of India ministry of coal से निकला हुआ है वैकेंसी। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। The office of nominated authority ministry of coal is mandate for allocations and monitoring of two two hundred four coal blocks cancelled by honourable Supreme Court of India. जो 204 कोल ब्लॉक कैंसल्ड किए गए थे 2014 में सुप्रीम कोर्ट द्वारा, तो उन्हीं को, उन्हीं के बारे में उससे ही रिलेटेड ये जो रिक्रूटमेंट है निकाला गया है। तो हम लोग आगे चल के रिक्रूटमेंट के बारे में भी देखते हैं। The office of nominated authority, जो नॉमिनेटेड अथॉरिटी का ऑफिस है, is looking for young and dynamic professionals who desire to be a part of team which will act as facilitator to employer India's energy sector by transformational reform to make India Atmanirbhar for its energy needs. The broad in working areas of the Office of Nominated Authority. किस एरिया में वर्किंग करना है, जो नॉमिनेटेड अथॉरिटी में इनका रिक्रूटमेंट किया जाएगा, उन्हें किस एरिया में काम करना है वो नीचे लिखा हुआ है। तो पहला क्राइटेरिया देखिए, इसको और थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। हम्म, reallocation of 204 cancelled coal block after cancellation of prior allocation of coal block by Honorable Supreme Court of India. Coal Mines Special Provision Act 2015 was enacted by Parliament for allocation of coal block. The Office of Nominated Authority is entrusted with responsibility to reallocate such coal block in fair and transparent manner through route of auction and allotment. जितने 204 कोल ब्लॉक कैंसल्ड हुए थे सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, उन्हीं 204 कोल ब्लॉक को फिर से अलो इनका ऑक्शंस होगा और अलॉटमेंट होगा एक, एकदम ऑनेस्टी के साथ, ट्रांसपेरेंट मैनर में। सेकंड चीज़ इनका जो वर्किंग एरिया रहेगा वो है monitoring of coal mines for production. To meet the energy demand of our nation it is imperative that the reallocated coal mines start production of coal, for which rigorous monitoring is being done to ensure that all the statutory clearance are granted timely by state and central government authority. जित जो भी वो सब कोल माइंस है उनका प्रोडक्शन जल्दी चालू हो जाए, जिसकी वजह से जो भी स्टैट्यूटरी क्लियरेंस रहता है उसमें भी काम करना है। ये तो काफ़ी अच्छा चीज़ है क्योंकि आजकल जो भी क्लियरेंसेस हैं उसमें काफ़ी दिक्कतें आती हैं कंपनियों को, बट ये लोग उसमें मदद करेंगे और स्टेट मिनिस्ट्री ऑफ कोल की बॉडी है तो आपको क्लियरेंस मिलने में आसानी भी होगी। Third, policy formulations for coal reform. The ministry has recently open up coal sector and allow commercial mining. Further, various reforms are being undertaken by ministry to ensure smooth operation of coal mines and enhancement of production. जितनी भी पॉलिसीज हैं, पॉलिसी बनाएंगे जो, और जो पॉलिसी है उनमें भी जो भी फर्दर जो भी चेंजेस करना है मिनिस्ट्री को हेल्प करेंगे कुछ नए पॉलिसीज़ बनाने में, जिससे कि हमारा प्रोडक्शन जो है कोल माइंस का प्रोडक्शन वो स्मूथली चलता रहे और इंक्रीज एनहेंसमेंट भी हो। इसके बाद the office of nominated authority ministry of coal wants to engage spirit and hard working professionals in the following field on contract basis through open market for a period of 1 year initially. The details and required eligibility experience for the post are given below. Nominated authority जो मिनिस्ट्री ऑफ कोल की बॉडी है, ये जो, जो भी कैंडिडेट को रिक्रूट करेंगे वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे रहेगा और वो इनिशियली एक साल का रहेगा वो, और वो हर साल रिन्यू होते रहेगा। बट आपको सीखने के लिए बहुत कुछ मिलेगा इसमें, और जो इसको सीखेगा उसी का मार्केट में डिमांड भी है और आपकी काफ़ी पहचान भी हो जाएगी वहाँ पर मिनिस्ट्री में। और काफ़ी पॉलिसीज़ जो कमर्शियल माइनिंग के बारे में जानकारी चाहिए वो सारा चीज़ आपको मिलेगा, तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है।
अब हम देखते हैं post detail nature of job के बारे में। तो जो नेम ऑफ पोस्ट है वो एनर्जी एनालिस्ट का है। आपकी एज जो है वो बत्तीस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। Job description to analyse emerging energy scenarios, role of coal, movement of coal price, manage energy performance analysis including data collections from various software tools, presenting forecasting, report data and informations on trend. ये आपका जॉब रहेगा। इसके बाद desire qualification experience, essential market mass essential क्या क्या क्वालिफिकेशंस होना चाहिए आपके पास, मास्टर्स इन एनर्जी स्टडीज़ और इकोनॉमिक, और graduation in engineering in mining mineral and environment studies. तो इसमें माइनिंग इंजीनियर का भी वैकेंसी है, मिनरल EngineerEnvironment इंजीनियरिंग। और जो आपका टोटल सैलरी रहेगा वो रहेगा सेवेंटी फाइव थाउजेंड। तो काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, सीखने के लिए बहुत कुछ मिलेगा और सैलरी भी डिसेंट है। इसके बाद selection process, suitable candidate will be shortlisted based on their eligibility, experience in relevant field and will be called for interview. The decision of the competent authority for selection of suitable candidates will be final. How to apply? तो इसमें देखिए, eligible and interested candidate may apply as per the application format. Annexure one में इसका जो एप्लीकेशन का फॉर्मेट है वो दिया हुआ है, तो उसका आपको स्कैन कॉपी करना पड़ेगा। वो देखते हैं हम लोग आगे, इसी के नीचे है एप्लीकेशन फॉर द पोस्ट। हाँ, जो आपका एनवलप रहेगा उस पर ये वाला जो बॉक्स दिया हुआ है इसको बिल्कुल या तो आप स्कैन कर चिपका दीजिए या तो इस, इसी फॉर्मेट में उसको लिखिएगा एनवलप के ऊपर में। आपका application, make sure you don't fill incomplete application, hence it cause rejected. Okay, and ministry will not be responsible for any non-receipt or late receipt of the application. इसके बाद interested candidate may also send in their duly filled sign and scan application form along with their CV to following official email address. आप डायरेक्ट इस ईमेल एड्रेस पे आप डायरेक्ट सेंड कर सकते हैं आपका जो सीवी है। Application should be supported with the following documents: self duly self attested एजुकेशनल सर्टिफिकेट और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट दोनों को, और उसके बाद जो फॉर्मेट है एप्लीकेशन का वो तीनों को आपको भेजना पड़ेगा। ये सीवी भेज दीजिए इस पर, एप्लीकेशन फॉर्म और ये जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं और सीवी आप इस पर मेल कर दीजिए, और आप अगर उनके शॉर्ट लिस्टेड होते हैं तो आपको कॉल कर लेंगे। जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं जो कि जनरली होती ही है कि इनकम्प्लीट आपका एप्लीकेशन नहीं होना चाहिए, ड्यू डेट से पहले आपको फॉर्म फिलअप कर लेना चाहिए, आपके पास एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना चाहिए। और जो आपका मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस है वो थ्रू आउट दी जो इसका प्रोसेस रहेगा वो सेम रहना चाहिए। इसके बाद ये है आपका एनेक्सचर वन, तो इसका आप प्रिंट आउट निकाल कर अब इसको फॉर्म फिलअप करिए, इसका स्कैन करके इस, इसके साथ आपका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, एक्सपीरियंस है और सीवी, तीन चारों को मेल कर दीजिए। तो ये देखिए ध्यान से, ये आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो ये आपको सीधा इसको निकालिए तो आपको डायरेक्ट इसको आपको स्कैन करके भेजना है। ठीक है दोस्तों, फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और आपको इस इस रिक्रूटमेंट का कोई भी डाउट आता है तो आप कमेंट कर सकते हैं।